कई दिनों से लगातार भयानक बारिश आ रही थी। dabang chudail ने जादू से अपने लिए एक छोटा सा घर तो बना लिया था, लेकिन उसे घर में रहने में बड़ा ही अजीब सा लग रहा था, क्योंकि उसे तो अपने पेड़ की आदत पड़ी हुई थी। वो जिस डाल पर चाहती उसी पर लेट जाती और यहाँ वो बड़ा ही बंधा बंधा सा फील कर रही थी।
अब बंद भी हो जाए ये बारिश। इतनी तेज बारिश भी आज तक मैंने कभी नहीं देखी। ओहो, और इतने दिनों तक। जब मैं इतना परेशान हूँ तो गांव वालों का क्या हाल हो रहा होगा। और कई दिन हो गए मुझे, मैं यहाँ पर कैद हूँ। हम्म, मुझे थोड़ा बाहर निकलकर देखना चाहिए।
तभी dabang chudail खड़ी होती है और घर के बाहर निकलकर इधर उधर देखती है कि अभी भी भयानक तेज बारिश हो रही थी, लेकिन नीचे का नजारा देखकर तो उसके होश ही उड़ गए। नदी में बाढ़ आ गई थी और सारा जंगल जलमग्न हो गया था।
अरे, दो दिन से मैं बाहर नहीं निकली तो ये हाल हो गया, अब गांव में क्या हो रहा होगा।
dabang chudail गायब हो सीधा गांव में पहुंच गई और गांव की हालत देखकर तो वो दंग रह गई। सब तरफ पानी ही पानी भरा हुआ था।
अरे मंगलू, माफ करना, बिन बुलाए चली आई हूँ। मैं तो यहाँ देखने आई थी कि गांव की क्या हालत है। सब तरफ पानी ही पानी भरा हुआ है।
देखो ना dabang chudail, सब तरफ कितना पानी भर गया है। हम काम पर भी नहीं जा पा रहे हैं और काम पर न जाने की वजह से घर में जितना राशन था वो भी खत्म हो चुका है।
इसका तो ये मतलब हुआ कि गांव के ज्यादातर घरों में यही हाल होगा। रुको, मैं तुम्हारे लिए खाने का बंदोबस्त करती हूँ।
नहीं नहीं dabang chudail, मेरे गांव के कई घरों में बहुत लोग भूखे बैठे होंगे। तुम केवल मेरी मदद करोगी और उनकी नहीं तो फिर वो लोग बुरा मान जाएंगे और सच कहूं तो मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा।
वाह मंगलू, तुमने तो ये बात कहकर मेरा दिल जीत लिया। चलो तो फिर कुछ करते हैं।
dabang chudail अपने जादू से सब घरों में खाना दे देती है, लेकिन ये पर्याप्त नहीं था। वो हर समय ऐसा नहीं कर सकती थी। उसके जादू की भी एक लिमिट थी। फिर दो दिन बाद बारिश रुक गई और सब लोगों ने राहत की सांस ली, लेकिन गांव की हालत बहुत ही खराब हो गई थी। वहां हर तरफ कीचड़ हो गया था। लोगों के पास खाने को नहीं था और ज्यादा गंध होने की वजह से लोग बीमार हो गए थे। हर तरफ बीमारी और भूखमरी दिखाई दे रही थी।
भाइयों, मैंने आगे एप्लीकेशन दी है, लेकिन वहां से कार्रवाई होने में बहुत समय लग जाएगा। तब तक तो गांव के हालात बहुत बिगड़ जाएंगे। हम लोगों को खुद कुछ करना होगा।
पर सरपंच जी, हम क्या करेंगे? हमारे पास तो ना खाने के लिए कुछ है, ना इलाज के लिए पैसे हैं।
और हम किसान भाइयों की तो सारी फसल ही खराब हो गई है। ये नुकसान तो बहुत बड़ा नुकसान हो ही गवा है।
अब हम लोग क्या करेंगे सरपंच जी, आप ही कुछ बताइए।
मुझे तो खुद समझ में नहीं आ रहा क्या करूं। मेरे पास भी कोई इतना बड़ा खजाना तो है नहीं। थोड़े बहुत जो पैसे हैं उससे मैं तुम लोगों के लिए कुछ दिन के खाने का इंतजाम तो कर सकता हूं, लेकिन इतना बड़ा गांव, इतने सारे लोग, ना बाबा ना, मुझसे नहीं हो पाएगा। और आगे से कब मदद पहुंचेगी ये भी नहीं पता।
सब लोग बड़े ही परेशान थे। dabang chudail भी तभी गांव में पहुंचती है। सब लोगों को दुखी देखकर वो भी दुखी हो जाती है, क्योंकि उसके जादू की भी एक लिमिट थी।
जितना मैं कर सकती थी मैंने किया, मैं भी इससे ज्यादा नहीं कर सकती हूँ। पर हम लोग यूं हाथ पर हाथ धरकर भी नहीं बैठ सकते। कम से कम हम इतना तो कर सकते हैं कि अपने गांव की सफाई कर ले, जिससे बीमारियां खत्म हो जाएंगी।
dabang chudail का आइडिया सबको अच्छा लगता है। तभी सभी लोग अपने अपने घरों से सफाई का सामान निकाल लाते हैं और गांव में इकट्ठे हुए कीचड़ को हटाने लगते हैं। dabang chudail भी उन लोगों के साथ मिलकर काम कर रही थी। शाम होने को थी। dabang chudail उन लोगों को बोलकर जंगल में अपने पेड़ के पास आ गई तो हैरान हो गई। उसका वो विशाल पेड़ बारिश की वजह से कमजोर होकर एक तरफ गिर पड़ा था।
आइला, ये क्या हो गया? मैं दूसरों का घर बसाने के लिए गई हुई थी और यहाँ खुद मेरा घर उजड़ गया।
dabang chudail कभी इधर तो कभी उधर उस पेड़ को उठाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इतना विशाल पेड़ टूट कर गिर चुका था। dabang chudail को रोना आ गया, क्योंकि सालों से वो इसी पेड़ पर अपना घर बनाए हुए बैठी थी। उसे ऐसा लगा जैसे कि उसका अपना घर टूट गया है। वो दुखी होकर पेड़ के तने के ऊपर बैठ गई। तभी उसे जहां से पेड़ उखड़ा था वहां से कुछ चमक दिखाई देती है। वो उठकर वहां आती है तो हैरान हो जाती है। नीचे बहुत बड़ा खजाना था और उसके नीचे हीरे चमक रहे थे।
हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग, हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग।
dabang chudail खुशी से झूम उठी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तभी वो उस खड्डे के अंदर जाती है और वहां पर चमकदार उन हीरों को उठा लेती है। उन्हें देखकर वो बहुत खुश थी। कभी वो हीरों को सर पर लगा रही थी तो कभी कानों पर, कभी गले पर लगाकर देख रही थी तो कभी हाथों पर।
मैंने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि जिस पेड़ पर मैं इतने सालों से रह रही हूँ उसके नीचे छुपा हुआ खजाना है। लगता है किसी ने बहुत समय पहले इसे यहाँ पर गाड़ दिया होगा और जंगल में इतने सारे पेड़ होने की वजह से वो पहचान नहीं पाया होगा। <laughs> बता नहीं सकती कितनी खुशी हो रही है। आइला, क्या करूं इन हीरो का?
dabang chudail उन सारे हीरों को एक कपड़े में बांध लेती है और एक दूसरा पेड़ तलाश करती है जिस पर वो सो सके। आखिर में उसे एक बरगद का पेड़ दिखाई देता है जो बड़ा ही विशाल था। उसकी बड़ी बड़ी जड़ें नीचे तक लटक रही थी।
अरे वाह, मजा आ गया। कितना अच्छा पेड़ मिला है। आज तक मेरी नजर आखिर इस पेड़ पर पड़ी क्यों नहीं? ऐसा करती हूँ, इसकी बड़ी बड़ी जड़ों को मिलाकर एक झूले वाला बिस्तर बना लेती हूँ।
फिर dabang chudail अपने हाथों को इधर उधर घुमाती है और बरगद के पेड़ की लताओं को जोड़कर एक सुंदर सा झूले वाला बिस्तर बना लेती है और मिले हुए खजाने को लेकर सो जाती है। अगले दिन dabang chudail जब गांव में पहुंचती है, कहां से लाऊं खाना, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है।
माँ, बहुत तेज भूख लगी है, कहीं से भी लेकर आओ।
अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर वो औरत भी जोर जोर से रोने लगती है। dabang chudail उसके पास जाती है।
तुम ही हौसला हार जाओगी तो इस बच्चे को कौन संभालेगा? हम्म, तुम लोग थोड़ी देर इंतजार करो, मैं कुछ करती हूँ।
dabang chudail तुरंत सरपंच के पास जाती है। सरपंच भी परेशान हुआ इधर से उधर घूम रहा था।
dabang chudail, तुम ही कुछ कर सकती हो। मैं ऊपर कई बड़े फोन कर चुका हूं, लेकिन वहां कोई फोन नहीं उठा रहा। इस तरह मैं अपने गांव के लोगों को मरता हुआ नहीं देख सकता। तुम चाहो तो मेरे घर की तलाशी ले लो, मेरे पास जो कुछ भी था मैंने गांव वालों में बांट दिया।
मैं जानती हूँ सरपंच, तुम अच्छे आदमी हो, तभी तो मैं हमेशा गांव की मदद के लिए तैयार रहती हूँ।
पर मुझे लगता है dabang chudail, इस बार तुम भी नाकाम हो जाओगी गांव की मदद करने के लिए। तुमने ही तो कहा था कि तुम्हारा भी जादू इतना काम नहीं कर सकता।
हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग, हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग।
मैं यहाँ परेशान हूँ, गांव सारा परेशान है, और dabang chudail तुम नाच रही हो, खुशी मना रही हो। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी।
ये भी तो हो सकता है ना सरपंच की मैं खुशी में नाच रही हूँ।
कैसी खुशी dabang chudail?
आज तक मैंने वो कहावत सुनी थी, लेकिन आज पहली बार उस कहावत को पूरा होते हुए मैं अपनी आंखों से देख रही हूँ। भगवान जब एक दरवाजा बंद करता है उससे पहले दूसरा दरवाजा खोल देता है। अब तुम टेंशन मत लो सरपंच, इस गांव के वारे नारे हो गए हैं।
कैसी पहेलियां बुझा रही हो dabang chudail, खुलकर बताओ।
हुआ यूं कि सरपंच कल जब मैं यहां से वापस गई तो मेरा ठिकाने वाला पेड़ टूट चुका था। उसे देखकर मुझे बहुत दुख हुआ और मैं वहीं बैठ गई। फिर मैंने देखा उसकी जड़ जहां से निकली वहां पर एक बड़ा खड्डा हो गया था। उस खड्डे में जब मैंने देखा तो वहां पर मुझे बहुत सारे हीरे मिले। बस अब तुम टेंशन मत लो और चलो मेरे साथ, हम उस खजाने को बेच देते हैं और गांव की मदद करते हैं।
तुम कितनी अच्छी हो dabang chudail, लेकिन वो खजाना तो तुम्हें मिला है तो वो तुम्हारा हुआ। तुम इस तरह से उसे गांव के ऊपर क्यों खर्च कर रही हो?
<laughs> मैं भला उन हीरों का क्या करूंगी? उन्हें पहनकर भी मैं chudail ही रहूंगी और ना पहनने पर भी मैं chudail ही रहूंगी। इससे तो अच्छा होगा कि गांव के लोगों की मदद हो जाएगी। लेकिन ये बात तुम्हारे और मेरे बीच में रहे, वरना गांव के लोग छुपे खजाने के लालच में जंगल के पेड़ों को उखाड़ देंगे।
हाँ dabang chudail, तुमने बड़े पते की बात कही है, ये बात हम दोनों में ही रहेगी।
तभी dabang chudail एक सुंदर लड़की का रूप भर लेती है और सरपंच के साथ शहर जाती है। वहां पर वो उन हीरों को बेचकर बहुत सारे पैसे ले लेती है और फिर ट्रक भर भर कर वो गांव में सामान लाते हैं।
भाइयों और बहनों, एक बहुत ही महान हस्ती ने हमारे गांव वालों के ऊपर दया दिखाई और ये सारा सामान भेज दिया। अब गांव के कुछ लोग यहाँ आए और सारे गांव में सामान तरीके से सामान बांट दें।
भगवान उस महान हस्ती की उम्र को लंबा करे, उसे दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की दे। बस करो बस करो, इतना अच्छा आशीर्वाद भी उसे मत दो। बस इतना कहो कि वो जो चाहती है उसे मिल जाए। तभी सारे गांव में dabang chudail की जय हो, dabang chudail की जय हो गूंजने लगता है। इसका तो मतलब वो महान हस्ती तुम ही हो dabang chudail, तुम्हारे सिवा ये काम कोई और कर ही नहीं सकता था।
हाँ मेरे गांव वालों, ये महान हस्ती dabang chudail ही है। जब जब गांव पर मुसीबत आई है, dabang chudail ही वो है जो हमेशा गांव की मदद के लिए सबसे पहले खड़ी होती है।
सारा गांव dabang chudail के जयकारों से गूंज उठा और फिर सब लोग dabang chudail के फेवरेट गाने पर डांस करने लगे। हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग, हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग,
हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग,
हुड़ हुड़ दबंग दबंग दबंग। और सभी लोग लाइन में लगकर सामान लेने लगते हैं।